Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी लोग कैसे हैं? आई होप आप सभी लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। और आज मैं आपके लिए रिव्यू लेकर आई हूँ एक शैम्पू के बारे में। शैम्पू को शेयर करने का सबसे मेन रीज़न यही है कि एक तो ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है और दूसरा जो जो भी वर्कआउट करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं या फिर कोई भी ऐसा वर्क करते हैं जिसकी वजह से उनके हेयर्स में बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है, तो उनके लिए ये बहुत ही बेस्ट और अच्छा शैम्पू है। मैं खुद इसको यूज़ करती हूँ और मेरे साथ इसके रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। का रिव्यू मैं करने वाली हूँ वो है जॉय का हेयर फ्रूट ड्राई हेयर्स के लिए ड्राइनेस कंट्रोल करने वाला shampoo with lemon and olive oil. Okay, so मैं इसका रिव्यू आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। इसको मैं ऑलमोस्ट पिछले दो महीने से यूज़ कर रही हूँ। इसकी बोतल है वो बिल्कुल एम्प्टी होने वाली है और इससे इसके जितने भी वेरिएंट हैं इस शैम्पू के वो मैं सारे ही अपने चैनल पर शेयर कर चुकी हूँ। उसकी लिंक मैं आपको आई बटन पर प्रोवाइड कर दूँगी, अदर आपको डिस्क्रिप्शन में वो लिंक्स मिल जाएंगी उसकी, या फिर आप मेरे चैनल पर सर्च कर कर देख सकते हैं। इसके जितने भी वेरिएंट्स हैं वो सारे के रिव्यू अवेलेबल है। ब्लैक, ऑरेंज एंड रेड, वो तीनों के ही मैंने रिव्यू बनाए हुए हैं और उनकी वर्सेस भी बनाई हुई हैं और मैंने बताया है कि कौन सा सबसे ज़्यादा बेस्ट है, तो आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। हम बात कर लेते हैं इस शैम्पू के बारे में। गाइस, अगर आपके हेयर्स में बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है, बहुत आपकी स्कैल्प बहुत ज़्यादा ऑयली है और बार-बार आपके हेयर्स एक या दो दिन में ही गंदे हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा चिपचिपे से हो जाते हैं, कंघी करो तो बहुत ज़्यादा उलझ जाते हैं, ड्राई हो जाते हैं, तो उसके लिए ये बहुत ही बेस्ट सोल्यूशन है। अगर आप डेली वर्कआउट करते हैं और उसके बाद आपके बाल बहुत ज़्यादा स्वेटी हो जाते हैं तो आप इस शैम्पू को यूज़ करिए। अगर आप इस शैम्पू को यूज़ करते हो तो आपको वीक में ज़्यादा से ज़्यादा दो बार या तीन बार आपके हेयर को वॉश करने की ज़रूरत ही पड़ेगी, क्योंकि ये इतनी अच्छे से आपकी हेयर्स को क्लीन एंड कंडीशन और स्मूथ करता है कि अगर आपको स्वेटिंग भी होती है तो उसके बावजूद भी आपके जो हेयर्स हैं वो बिल्कुल भी ऑयली चिपचिपे नहीं लगते हैं और बिल्कुल भी उलझे और ड्राई भी नहीं होते हैं। मैं इसी को यूज़ करती हूँ, मुझे इसका वर्क बहुत ही ज़्यादा पसंद है। और अगर आपको भी ऐसी कोई प्रॉब्लम होती है कि ज़्यादा स्वेटिंग की वजह से आपके बाल हर अगले दिन ख़राब हो जाते हैं, फिर आपको डेली डेली शैम्पू करना पड़ता है, तो उसके लिए इसका ये सोल्यूशन है आपके लिए। आप अपने शैम्पू को रिप्लेस करके इस शैम्पू को एक बार ज़रूर ट्राई करें अगर आपको ऑयली हेयर्स की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है डे टू डे। कि अगर हम अपने हेयर्स को डेली डेली वॉश करेंगे स्वेटिंग की वजह से तो हमारे हेयर्स भी ख़राब हो जाएंगे। इसलिए हमारा बेस्ट ऑप्शन यही रहता है कि हम ऐसा शैम्पू यूज़ करें जो हमें अच्छे रिजल्ट दे और जिसकी वजह से हमें अपने हेयर्स को बार-बार शैम्पू ना करना पड़े। ओके सो अगर मैं बता दूं तो ये हेयर जो है वो आपके हेयर्स को बहुत ही ज़्यादा soft, silky, shiny and smooth बनाता है और इसकी फ्रेगनेंस आपके हेयर्स में आराम से तीन दिन तक रहती है अगर आप बहुत ही ज़्यादा एक्सेसिव वर्कआउट करते हैं तो। ओके, और अगर आप डेली वर्कआउट करते हैं तो इसको आप वीक में थ्री टाइम्स यूज़ करना, थ्री या फिर अगर आपको फील हो कि हमारे हेयर्स बहुत अच्छे हो रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा टू टाइम्स यूज़ करना और आपको इसके रिज़ल्ट दिखेंगे। बहुत ही ज़्यादा अच्छा शैम्पू है और हेयर फॉल में इसका कोई ऐसा ख़ास रोल नहीं है, ये हेयर फॉल्स के लिए है भी नहीं है। बट या आपके हेयर्स को इतनी अच्छे से क्लीन करता है तो ऑटोमेटिकली आपकी जो हेयर फॉल की प्रॉब्लम होती है वो रिड्यूस हो जाती है। ओके, और एक चीज़ मैं आपको मेंशन करना चाहती हूँ, इसकी जो इंग्रेडिएंट की जो लिस्ट है वो आप लोग देख लीजिए। इसमें पैराबिन भी है और सल्फेट्स भी हैं, तो आप अगर ये सोचिए कि ये केमिकल फ्री है तो ऐसा नहीं है, इसमें सारे ही केमिकल्स हैं। ओके, अदर गुड वाइब्स या फिर वाव या मामा अर्थ की तरह इसमें पैराबीन और सल्फेट फ्री नहीं है, ये पैराबीन, सल्फेट एंड केमिकल्स भी कंटेन करता है। बट गाइस बिलीव मी, अगर हम इसके केमिकल्स को साइड रख दें और सिर्फ इसकी वर्किंग पे ध्यान दें तो गाइस ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा वर्क करता है और मेरी तरफ से ये हाईली रिकमेंडेड है। इसको सारे हेयर टाइप वाले यूज़ कर सकते हैं, डेफिनेटली उनके लिए बहुत अच्छा वर्क करेगा और ये बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल भी है और ईज़िली आपको किसी भी मार्केट में मिल भी जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इसको परचेज़ करने में और ये आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा बहुत ईजिली। इसमें जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है ऑलिव्स। वो क्या करता है, आपके हेयर्स को बहुत ही ज़्यादा स्मूथ और सिल्की, शाइनी एंड मैनेजेबल बनाने में हेल्प करता है। ले, इसमें है लेमन। जो लेमन है वो आपके हेयर की रफनेस को रिमूव करने में हेल्प करता है और आपके हेयर को शाइनी बनाने में हेल्प करता है। अगर आप देख सक देख रहे होंगे वीडियो में तो मेरे हेयर्स कितने ज़्यादा शाइनी लग रहे हैं। सो ये बहुत ही अच्छे से वर्क करता है। अगर हम बात कर लें तो इसका पहला ही जो इंग्रेडिएंट है वो है sodium lauryl ether sulphate. Okay, जो कि बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल केमिकल माना जाता है आपके हेयर्स के लिए। उसके बाद बहुत सारे ऐसे भी इसमें केमिकल हैं, sodium sulphate and paraben, sodium hydroxide, EDTA, मतलब मोस्टली सारे केमिकल्स ही हैं इसके अंदर जो नॉर्मली किसी मार्केट में अवेलेबल शैम्पू के अंदर होते हैं। बट मैंने आपको बताया अगर आप केमिकल को साइड कर दें तो ये डेफिनेटली एक बहुत ही अच्छा और माइंड ब्लोइंग ऑप्शन है आप सभी के लिए। ओके, अगर हम इसकी वेट की बात करें तो ये है three hundred and forty M L का और इसकी रेट है one hundred and sixty rupees. But मैंने इसको ऑफ़र में लिया था तो ये मुझे नाइन्टी नाइन रुपीज़ का मिला था और मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी इसको परचेज़ करने की, जिसमें आपको ये एक अफोर्डेबल रेट में मिल जाएगा। आप चाहें तो आप इसमें अपनी नियर मार्केट से भी ले सकते हैं। बट एक बार अगर आपको बहुत ज़्यादा ऑयलीनेस की प्रॉब्लम है अपने हेयर्स में, हर एक या दो दिन बाद आपको अपने हेयर बार बार वॉश करने पड़ते हैं क्योंकि बहुत जल्दी गंदे होते हैं, एक बार इस शैम्पू को ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको ये नहीं ट्राई करना तो इसके अदर वेरिएंट हैं, वो भी आप ट्राई कर सकते हैं, वो सभी अच्छे हैं। और इसकी जो सेल्फ लाइफ है वो है टू इयर्स तक कि आप इसको टू इयर्स तक यूज़ कर सकते हैं। और ये ईज़िली अगर हम इसकी क्वांटिटी के अकॉर्डिंग देखें तो ये ईज़िली अगर कोई सिंगल पर्सन यूज़ करता है तो टू से थ्री मंथ्स तक ईज़िली यूज़ कर सकता है। और बहुत ही कम क्वांटिटी लगती है और बहुत ही ज़्यादा ये फोम क्रिएट करता है और हेयर्स को क्लीन करता है। अगर आप अपने हेयर पे ऑयलिंग करते हो वीक में तीन बार और उसके साथ ये शैम्पू यूज़ कर करते हो तो आपके हेयर फॉल में भी बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट दिखेगा। और इसकी जो रही बात इसके केमिकल्स की, तो हम उसको भी एक बार अवॉइड कर सकते हैं, जस्ट because ये वॉश ऑफ वाली चीज़ है कि इसको हमें अपने हेयर्स पर रखना नहीं है, बस अपने हेयर्स पे लगाना है और वॉश कर लेना है। तो एक बार हम इसको अवॉइड भी कर सकते हैं। हमें केमिकल्स का उन चीज़ों में बहुत अच्छे से ध्यान रखना चाहिए जो हम चेहरे पर लगाकर छोड़ रहे हैं, ओके, ना कि उन चीज़ों पर जैसे हम अपने चीज़ों को वॉश कर रहे हैं उन पे पर देना चाहिए, बट गाइस इसमें केमिकल्स हैं, ओके। सो अगर आप केमिकल से आपको इश्यू नहीं है और आपको बहुत ज़्यादा ऑयली और चिपचिपे हेयर्स की प्रॉब्लम है, आपको हर वीक में हर बार बार अपने हेयर्स को वॉश करना पड़ रहा है और आप इसका सोल्यूशन ढूंढ रहे हैं, तो आप डेफिनेटली एक बार इस शैम्पू को ट्राई कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा वर्क करता है। और हम इसकी रेटिंग की बात करें तो इसको मैं फाइव में से फाइव रेटिंग देती हूँ guys, it's just wonder, okay. और अगर आप ये शैम्पू यूज़ करते हैं या फिर इसका कोई भी वेरिएंट आप यूज़ करते हैं तो उसका उसके बारे में कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करना, मैं आपकी कमेंट ज़रूर पढ़ूँगी और आपकी कमेंट दूसरों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। और उन लोगों के साथ ज़रूर शेयर करना जिनको ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो, हो रखी है हेयर्स के ग्रीसी और चिपचिपे होने की, ओके। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। उन लोगों के साथ ज़रूर शेयर कर दें जिन लोगों को एक अच्छे शैम्पू की बहुत ज़्यादा नीड है, जो उनके हेयर को बहुत ही shiny, glowy and smooth and manageable बनाए। Okay, till then, bye bye.